आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हलवाई स्टाइल गोभी आलू मटर की सब्ज़ी की रेसिपी। और ये जो सब्ज़ी है, हम बिना गोभी और आलू को फ्राई करे बनाएँगे, बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बनके तैयार होगी। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई में थ्री टेबल स्पून ऑयल गर्म करने रख दिया है। यहाँ मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है, इसमें सब्जियाँ बहुत ही टेस्टी बनती हैं। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच ज़ीरा डाल दें, एक चौथाई चम्मच इसमें जाएगा हींग, एक काली बड़ी इलायची और साथ ही इसमें जाएँगे दो तेज पत्ते। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पर ये खड़े मसाले हमें भून लेने हैं। ज़्यादातर हलवाई लोग गोभी आलू की जब सब्ज़ी बनाते हैं तो उन्हें पहले फ्राई करते हैं, फिर सब्ज़ी बनाते हैं। लेकिन हम बिना गोभी आलू को फ्राई करें बहुत ही टेस्टी ये हलवाई स्टाइल सब्ज़ी बनाने वाले हैं। यहाँ मैंने पाँच लौंग और पाँच काली मिर्च को दरदरा कूट कर इसमें डाल दिया है। एक चम्मच डाला है अदरक अदरक को घिस के डाला है। एक चम्मच लहसुन लहसुन को भी घिस के डाला है। ये इसमें जा रहा है एक बड़े साइज़ का प्याज। प्याज को इस तरीके से पतले पतले स्लाइसेस में कट करके डाला है। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और लगातार चलाते हुए भून लेंगे। इसमें आप काली मिर्च और लौंग ज़रूर डालिएगा और पाउडर मत डालिएगा। इस तरह दरदरा सा कूट कर ही डालिएगा, फिर देखिएगा सब्ज़ी का कलर और टेस्ट कितना अच्छा आता है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें हमने भून ली हैं। प्याज जो है उसे आपको लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। प्याज यहाँ भुन चुका है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच इसमें जा रहा है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर भी अच्छा आता है। अगर आप नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं तो आधा चम्मच ही डालें।
मसालों को अच्छी तरह मिक्स करें और 15-20 सेकंड तक हल्का सा भून लें और इसके बाद इसमें जा रही है गोभी। आधा किलो गोभी को इस तरह छोटे पीसेस में कट करके अच्छे से धोकर डाला है।
दो आलू, मीडियम साइज़ के आलू को कट करके लिया है और ये मैंने आधा कप लिए हैं हरे ताज़े मटर, ये इसमें डाल दिए हैं। अब आपको इसमें डालना है नमक, एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया है और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अभी बाकी के और मसाले इसमें नहीं डालेंगे, बस यही मसालों के साथ अभी हम इसे पकाएंगे। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसे मिक्स करेंगे और अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, ऐसे ही इसे लगभग दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हम मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर लिया है और मीडियम फ्लेम पर इसे मैं ऐसे पका रही हूँ। तो अब देखिए, अब ये जो सब्जी है इसमें मसाले वगैरह अच्छे से लग चुके हैं। तो बस अब आपको इसमें डाल देना है पानी। हम ये सूखी सब्जी बना रहे हैं तो पानी आपको इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। अब ये जो सब्जी है इसे हमें कवर करके पकाना है। तो मैं इसे कवर कर देती हूँ और मीडियम फ्लेम पर इसे आठ से दस मिनट के लिए कुक होने देते हैं। बीच-बीच में एक दो बार आप इसे चलाते रहें।
तो इसे ऐसे ही छोड़ते हैं दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर इस सब्ज़ी को कुक होते हुए दस मिनट हो चुके हैं। मैंने एक दो बार इसे बीच बीच में चला दिया था। अभी ये देखिए, जो सब्ज़ी है ना, ये पूरी तरीके से सॉफ्ट नहीं हुई है, अभी पूरी तरह नहीं बनी है। जो गोभी और आलू है, इनमें हल्की सी कसर बाकी है। देखिए, अब आपको क्या करना होगा, जब गोभी और आलू लगभग 70 से 80 परसेंट तक कुक हो जाएँगे, तब आपको इसमें बीच में इस तरीके से जगह बनानी है और इसमें डाल देने हैं टमाटर। मैंने दो टमाटर को बारीक कट करके डाला है और दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाला है। अब इसे कवर कर देंगे और फिर से इसे तीन से चार मिनट के लिए कुक होने देंगे। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम मैंने मीडियम से थोड़ा कम कर दिया था। अब तीन चार मिनट बाद ये देखिए, जो टमाटर हैं अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, इन्हें ऐसे आपको मैश कर देना है और इन्हें सब्ज़ी में मिक्स कर देना है। और बस इस स्टेज पर अब आप कर दीजिए गैस का फ्लेम मीडियम। और ये देखिए जो गोभी और आलू है अच्छे तरीके से कुक हो चुके हैं। तो अब आपको इसमें जो मसाले हैं वो भी डाल देने हैं। तो इसमें जा रहा है धनिया पाउडर, तो मैंने डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाला है और इसमें जा रहा है आधा चम्मच गरम मसाला और ये इसमें जा रहा है आधा चम्मच आमचूर पाउडर। मिक्स कर देंगे इन्हें। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी, लाजवाब ये गोभी आलू बनके हो रही है तैयार। कलर देख सकते हैं कितना शानदार आया है। तो बस ये मसाले मिक्स करने के बाद अब आप इसमें डाल दें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को मैंने भून के लिया है, इस तरीके से हाथों से क्रश करते हुए इसे डालेंगे। कसूरी मेथी से इस सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है।
इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और मीडियम हाई फ्लेम पर सब्जी को लगभग डेढ़ मिनट के लिए ऐसे ही हमें कुक करना है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से ये सब्ज़ी तैयार हो गई है। अब बस मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और सब्ज़ी का कलर, टेक्सचर आप देख ही सकते हैं कितना शानदार आया है। एकदम हलवाई जैसी ये गोभी aloo matar हो चुकी है बनकर तैयार। तो बस इस सब्जी को अब आप गर्मा गर्म सर्व करें। इसे आप पूरी पराठे चपाती किसी के भी साथ एंजॉय करें। अगर आपको ये सब्जी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।